गाइस आज की इस वीडियो में हम सबसे पहले बात करने वाले हैं सैमसन दौदा के बारे में। एंड जैसा कि आप लोग जानते हैं दोस्तों कि इस साल ओलंपिया में आए थे सैमसन दौदा थर्ड प्लेस पर, और वाकई इन्होंने एक बहुत ही ज़्यादा इंप्रूव और एक बहुत ही ज़्यादा इंप्रेसिव फिजिक अपडेट हम लोगों को दिखाया था। तो रिसेंटली गाइस इनकी तरफ से इनके नेक्स्ट प्रो शो की अनाउंसमेंट आ चुकी है, जो कि है रोमानिया प्रो शो। एंड मैं आपको बता दूं कि ये वाला प्रो शो होने वाला है नेक्स्ट वीकेंड, यानी कि 11 से 12 नवंबर के बीच। एंड जो लाइनअप होगा ना दोस्तों इस वाले प्रो शो का, वो वाकई में बहुत ही ज़्यादा हार्ड होगा, क्योंकि मैं आपको बता दूं कि इसमें कम्पीट करने वाले हैं सैमसन दौदा, नाथन दियासा, बहरूज तवानी और Marcelo D Angelis and Andrea Priesti. तो दोस्तों ये कुछ बड़े नाम रहने वाले हैं रोमानिया प्रो शो के अंदर। हालांकि हम लोग जानते हैं दोस्तों कि सैमसन दौदा को नेक्स्ट ईयर को ओलंपिया खेलने के लिए किसी भी क्वालिफिकेशन की जरूरत नहीं है, क्योंकि मिस्टर ओलंपिया की सारी की सारी कैटेगरीज में जो भी बॉडी बिल्डर्स आते हैं टॉप थ्री में, वो डायरेक्ट क्वालिफाई हो जाते हैं दोस्तों नेक्स्ट ईयर के लिए। बट अब फाइनली अनाउंसमेंट तो आ चुकी है, तो डेफिनेटली सैमसन दौदा के यहाँ कम्पीट करने से शो का जो लेवल है ना वो बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाएगा। बट अब इसके बाद दोस्तों हम अपनी नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करें जो कि आ रही है हादी चूपैन की तरफ से। तो सबसे पहले दोस्तों हादी चूपैन अपनी इस वीडियो को शेयर करते हैं एंड हमको ये बताते हैं कि वो अगले साल एक और रीमैच के लिए तैयार हैं। I mean कि ये अगले साल के ओलंपिया के लिए जोरों शोरों से तैयारियां करेंगे और एक बार फिर से विन कर लेंगे अपने इस टाइटल को वापस। और 2024 ओलंपिया की डेट आ चुकी है दोस्तों। मैं आपको बता दूं कि वापस से ओलंपिया होने जा रहा है लास वेगस में 12 से 15 अक्टूबर के बीच। इसके अलावा गाइस आप लोगों की साइड से ना बहुत ही ज़्यादा डिमांड आ रही थी कि मैं आप लोगों के लिए बनाऊं Hadi Choopan versus Derek Lunsford complete physique comparison का वीडियो। तो दोस्तों अगर आप लोग इस वीडियो को देखना चाहते हैं आज की आज, तो सिंपली आप लोग इस वीडियो पर कंप्लीट करा दीजिए 250 लाइक्स और सब्सक्राइब कर लीजिए Antic Fitness India को। तो डेफिनेटली गाइस आज के आज ही आपको ये वाली वीडियो देखने को मिल जाएगी। इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे भुवन चौहान से रिलेटेड एक अपडेट के बारे में। और जैसा कि आप लोग जानते हैं दोस्तों कि ऑफिशियली मिस्टर ओलंपिया में टॉप 16 के बाद में जो भी बॉडी बिल्डर्स होते हैं ना उनको रखा जाता है आउट ऑफ टॉप 16, यानी कि सभी के पीछे ही 16-16 लिखा होता है। एंड जैसा कि आप लोग जानते हैं दोस्तों कि इस साल ओलंपिया में कम्पीट किए थे पूरे के पूरे 46 body builders only in men's physique division. तो स्टार्टिंग में दोस्तों ओलंपिया वालों की वेबसाइट के ऊपर जो वाई मिस्टेक ना भुवन चौहान के पीछे लिख जाता है 17। और इस चीज को कवर करते हैं दोस्तों हमारी इस इंडस्ट्री के एक बहुत ही बड़े यूट्यूबर जिनके की चैनल का नाम है AllAboutOlympia और इसके होस्ट हैं अपने अविरल अग्रवाल भाई। तो इन्होंने जो वीडियो डाला था दोस्तों, सबसे पहले आप लोग इसका एक छोटा सा क्लिप देखिए।
प्रिसाइज सेवनटीन नंबर पे अली बिलाल आए। मैंने इनको थर्टीन पे प्रिडिक्ट किया था, बट वही है, एथलीट्स इतने सारे थे और फिजिक इतनी ऑफ थी कि एक्चुअली में ये सेवनटीन्थ पर आए हैं। इसके बाद अगर मैं बात करता हूँ नीचे तक के एथलीट्स की, तो गिन के ज़रा बताता हूँ एक मिनट, भुवन की प्लेसिंग कितनी आई। तो भुवन की प्लेसिंग आई 46 आउट ऑफ 46 एथलीट्स, यानी बिल्कुल डेड लास्ट प्लेसिंग है इनकी। तो भुवन ने वो करके दिखाया जो आज तक कोई नहीं कर पाया। आमतौर पे सिक्सटीन्थ प्लेसिंग के बाद काउंटिंग होनी बंद हो जाती है, पर भुवन को यहाँ पर ऑफिशियली सेवनटीन्थ प्लेसिंग दी गई है।
सबसे ज़्यादा डेड लास्ट की। हालांकि प्रिडिक्शन वीडियो में मैंने बोला था कि मैं इनको प्रिडिक्ट नहीं करूंगा because मेरे हिसाब से लास्ट ही आएंगे, लेकिन डेड लास्ट आएंगे ये नहीं पता था। ये काफ़ी इनकी ख़राब इस बार प्लेसिंग आई है, अनफॉर्चुनेट चीज़ ये हुई। बाकी देखते हैं इस बार ये जो आने वाला है अभी शेरू क्लासिक, मतलब जो प्रो शो आएगा अपना मुंबई वाला। तो,
तो इस वीडियो में दोस्तों भुवन चौहान की प्लेस के पीछे जो 17 लिखा होता है वो बाई मिस्टेक होता है ओलंपिया वालों की तरफ से ही। और इसमें गलती दोस्तों अविरल भाई की नहीं है, क्योंकि उन्होंने उसी हिसाब से वीडियो बनाई जो कि उन्होंने देखा था ओलंपिया वालों की वेबसाइट के ऊपर। बट इसके बाद में दोस्तों कल रात को शायद से भुवन चौहान भाई ने भी एक स्टोरी लगाई थी। हालांकि कुछ ही मिनटों के बाद में ये इसको डिलीट कर देते हैं, लेकिन तब तक बहुत ही सारे लोगों के पास में इसका अपडेट पहुंच चुका था। और मेरे एक बहुत ही ट्रस्टेड सब्सक्राइबर है दोस्तों, जिनका नाम है अभिषेक राठौर जी, तो इन्होंने मेरे को भुवन चौहान की ये वाली स्टोरी दिखाई जिसमें लिखा होता है हमारे देश में लातों के भूत बातों से नहीं मानते, उन्हें जब तक लीगल नोटिस ना भेजो समझ नहीं आएगा। जिन भी लोगों ने नाम को मेरे बदनाम करने की कोशिश की है, मैनिपुलेट लोगों को किया है, अपने मेल को जरूर चेक करें क्योंकि मेरी पूरी लीगल टीम तुम्हारे पास आ रही है। वैसे मैं कोई रिप्लाई नहीं करने वाला था, पर मेरी फैमिली ये नहीं सहती है और उन्होंने और उन्होंने नोटिस भेज दिया है। सो उनको अब कोर्ट में डिफेमेशन और लॉस ऑफ रेवेन्यू के केस में देखा जाएगा। और ये उन लोगों के लिए है जिनमें दिमाग है, ये रियल लिस्ट है। फॉर माई सपोर्टर्स, ये असली ट्रुथ है। सो गाइस, अब आप लोग इन सारी बातों के बाद में अपने क्या थॉट्स रखते हैं, आप लोग मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जल्दी से बताइए। और हाँ दोस्तों, जब मैंने इस स्टोरी के रिगार्डिंग भुवन चौहान से उनके इंस्टाग्राम पर मैसेज करके पूछा तो उनका ये जवाब आया कि हाँ ये स्टोरी सच है, और पूरी कंफर्मेशन होने के बाद ये अपडेट मैंने आप लोगों के साथ में शेयर की है। बाकी अगर ये सारी वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल को भी ऑल पर प्रेस कर दें, साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब करें जिससे कि हमारी नई और इन्फॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले आप सभी तक पहुंच सके। Like and share. Thanks for watching.